So welcome to my channel guys. इस बारे में डिस्कस करेंगे बीटेक कोर्स में से कौन सा trade railway assistant loco pilot exam point of view से बेस्ट है। मतलब आप जिस ट्रेड से बीटेक क्वालिफाई किए हैं वो ट्रेड क्या असिस्टेंट Loco Pilot Exam में आपको कुछ एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेगा क्या नहीं। देखिए, आपका कोई दूसरा ओपिनियन हो सकता है, आपको लग सकता है कि नहीं दूसरा कुछ अलग ट्रेड ये बेस्ट होगा, पर आपका ओपिनियन कमेंट्स में ज़रूर मेंशन करें और साथ में आपका क्या ट्रेड है वो भी मेंशन करिएगा। देखिए, मेनली जो पॉइंट्स मैं इधर रखूँगा कि आप जिस ट्रेड से बीटेक किए हैं उस ट्रेड में कुछ सब्जेक्ट, अगर रेलवे जो असिस्टेंट Loco Pilot Exam है चार स्टेज में, जिस स्टेज में से दो स्टेज है CBT 1 and CBT 2, तो ये दो टेस्ट में जो रिटन टेस्ट है इसमें कुछ एक्स्ट्रा आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा, एक्स्ट्रा कुछ सब्जेक्ट्स जो इसमें से कॉमन हो जाएगा, तो आपको एग्ज़ाम और भी अच्छा, एग्ज़ाम अच्छा होगा आपका और भी आपका नंबर अच्छा होने का चांस भी है। तो इसी पॉइंट्स के रिगार्डिंग मैं डिस्कस करूंगा कि शुरू से लास्ट तक क्या आप जिस ट्रेड से कंप्लीट किए हैं क्वालिफाई बीटेक, वो इस एग्ज़ाम में एक्स्ट्रा आपको कुछ हेल्प करेगा कि नहीं, अगर करेगा तो कौन सा ट्रेड करेगा। देखिए, ये समझने से पहले आपको क्वालिफिकेशन थोड़ा समझना पड़ेगा। जो एलपी एंड एलपी, देखिए लोको एलपी से असिस्टेंट Loco Pilot से प्रमोट होकर Loco Pilot बनते हैं, डायरेक्ट Loco Pilot recruitment नहीं होता है। तो एलपी का जो क्वालिफिकेशन है, जो बीटेक का क्वालिफिकेशन है डिग्री इन इंजीनियरिंग, क्या जो अबव डिसिप्लिन है, मतलब डिप्लोमा में जो डिसिप्लिन मेंशन किया गया है mechanical, electrical, electronics and automobile, ये जो चार ट्रेड से बीटेक क्वालिफाई कैंडिडेट है वही ओनली असिस्टेंट Loco Pilot में अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी ये जान लिया। अभी देखिए, जब आप बीटेक कंप्लीट करते हैं तब आप, आप बीटेक मतलब आपका टेन प्लस टू में पीसीएम से होगा, तो पीसीएम से अगर आप किए हैं तो इसमें से कुछ सब्जेक्ट है जो सब्जेक्ट आपका बीटेक में भी कॉमन होगा, वो सब्जेक्ट आपका इस एग्ज़ाम में भी कॉमन होगा। तो देख लेते हैं वो क्या सब्जेक्ट है। देखिए, टेन प्लस टू में आप जब फिजिक्स किए थे, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, फिजिक्स में से इलेक्ट्रिसिटी जो चैप्टर है, इलेक्ट्रिकल जो चैप्टर है, वो चैप्टर आप टेन प्लस टू में किए थे। फिर आप जब, जब बीटेक किए हैं तो उसमें सेमेस्टर जो पहला सेमेस्टर फर्स्ट ईयर जो था उसमें भी कॉमन होगा।
फिर देखिए वही ट्रेड अगर CBT 1 का जो सिलेबस है इसकी तरफ थोड़ा गौर करेंगे, देखिए इसमें क्या क्या है सिलेबस में, mathematics, general intelligence and reasoning, general science and general awareness, ये CBT 1 का सिलेबस है। इसमें देखिए General Science है, General Science में क्या कवर होता है, physics, chemistry, life science. Life science तो ये अलग सब टेंथ टेंथ स्टैंडर्ड का, ये छोड़िए। केमिस्ट्री एंड फिजिक्स में से ये देखिए, फिजिक्स में से ये आपका टेन प्लस ट्वेल्व में भी था, फिजिक्स आपका बीटेक में भी फिजिक्स था। और इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट जो चैप्टर है, मैक्सिमम जो मतलब क्वेश्चन रेलवे में पूछे जाते हैं फिजिक्स में से, वो इलेक्ट्रिसिटी में से पूछे जाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी में से पूछे जाते हैं, मतलब करंट इलेक्ट्रिसिटी हो, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी हो, जो भी हो, इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिकल रिलेटेड क्वेश्चन सवाल पूछे जाते हैं। तो देखिए टेन प्लस टू में फिजिक्स था, फिर बीटेक में आपका फिजिक्स आया, फिर आपका आया CBT 1 में फिजिक्स, फिजिक्स में CBT 1 में आया। फिर CBT 2 में देखिए क्या है, CBT 2 में जो ये पार्ट ए का सिलेबस, आपको पता है कि CBT 2 में दो पार्ट है, पार्ट ए एंड बी, तो ये पार्ट ए का सिलेबस। इसमें भी देखिए आपका mathematics, general intelligence, basic science and engineering and general awareness. Basic science में से भी देखिए इधर क्या है, यूनिट, मेजरमेंट, ये तो ये सब आपको बीटेक में कॉमन है, आपका डिप्लोमा ये टेन प्लस ट्वेल्व में भी कॉमन है। फिर इधर देखिए बेसिक इलेक्ट्रिसिटी, देखिए बेसिक इलेक्ट्रिसिटी ये कॉमन, ये भी कॉमन हो गया। फिर बाकी सब ये थोड़ा नया नया चीज़ है, ये थोड़ा आप देखेंगे एनवायरमेंटल स्टडी, ये उतना आ, मतलब टफ नहीं है। तो क्या गया आपका CBT 2 पार्ट ए में भी फिजिक्स कॉमन गया, इसमें से बेसिक इलेक्ट्रिसिटी कॉमन गया। देन आपका पार्ट बी होगा। देखिए पार्ट बी जैसे आपको पता है कि एक क्वालिफाई राउंड है, आपको ओनली आपका जो टेक्निकल ट्रेड CBT 1 के बाद जो क्वालिफाई होगा वो कैंडिडेट को CBT 2 के लिए एक ऑप्शनल फॉर्म फिल फिल करवाया जाएगा, जिसमें से आपको ट्रेड भी उधर चूज करना पड़ेगा। वो किसमें आप चूज करना पड़ेगा, देखिए इसमें ये जो एक टेबल है इसमें से ही आपको चूज करना होगा। मतलब जो बीटेक में जो आपका क्वालिफिकेशन था उस हिसाब से ये जो इधर दिया गया है इसके बाहर का कोई सब्जेक्ट आप चूज नहीं कर सकते। जैसे आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से बीटेक किए हैं, फिर आपको ये सब electrician, instrument mechanic, wire wireman, winder, armature, RSC ये सब चूज़ करना होगा। इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक्स से किए हैं फिर ये भी चूज, ये आप चूज़ करने का ऑप्शन है। मैकेनिकल से किया है तो मैकेनिकल से ऑप्शन थोड़ा ज़्यादा मिलता है, fitter, mechanic motor vehicle, heat engine, mechanic diesel, refrigerator, ये सब कुछ। ऑटोमोबाइल से किए हैं तो आपको ये सब ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है।
तो इधर एक चीज़ आप गौर करिए, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स ये दो सब्जेक्ट है, इसमें इलेक्ट्रिकल तो कॉमन है, इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल रिलेटेड ही है, तो इस ये भी आ, कुछ कॉमन ही है। फिर आ, अभी देखिए मैकेनिकल, मैकेनिकल में आपका वो इलेक्ट्रिकल रिलेटेड नहीं है, पर अब जब ऑटो ऑटोमोबाइल में भी नहीं है, अब जब बीटेक किया है तो आपका टेन प्लस टू में साइंस फिजिक्स था, इसलिए इलेक्ट्रिशियन इधर भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स इधर भी है, तो ये तो आपको आ, मिल गया, इलेक्ट्रिकल भी मिल गया। देखिए सब में ना कुछ कुछ, अभी देखिए अभी बोलेंगे कि फिटर में तो इलेक्ट्रिकल नहीं है, आ, मैंने जो कॉमन बताया कि टेन प्लस टू से इलेक्ट्रिकल एक कॉमन सब्जेक्ट बताया, फिजिक्स में कॉमन, फिजिक्स कॉमन सब्जेक्ट था, उसमें से इलेक्ट्रिकल कॉमन है CBT 1 में, CBT 2 में भी कॉमन था, फिर आपको CBT 2 trade test में भी कॉमन आपको मिलेगा इलेक्ट्रिकल। अभी कुछ बताएंगे कि फिटर में, RSC में, ये सब में तो इलेक्ट्रिकल नहीं है। देखिए most of the cases maximum subject में एक कॉमन सब्जेक्ट है, ट्रेड ट्रेड सब्जेक्ट में कॉमन सब्जेक्ट है इलेक्ट्रिकल। जैसे कोई सब कोई बंदा अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है, जैसे मैं, तो मैंने क्या चूज़ किया था, हीट इंजन। ऐसे CBT 2 part B में जो ट्रेड टेस्ट है उसमें से मैंने आ, क्या चूज़ किया था, हीट इंजन चूज़ किया था। तो हीट इंजन तो इलेक्ट्रिकल रिलेटेड नहीं है, पर देखिए ये जो DGET का मतलब जो क्वेश्चन क्वेश्चन सब तय करते हैं कौन है, DGET। DGET के हिसाब से ये सिलेबस स्क्रीनशॉट वो पेज से जो हीट इंजन का मैकेनिकल डीजल का जो मैकेनिक डीजल का जो PDF है उसे स्क्रीनशॉट लिया गया है। ये हीट इंजन नहीं होगा, ये मैकेनिक डीजल का PDF है। देखिए मैकेनिक डीजल में आपको बेसिक इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर है, जिसमें आपको electricity principle, ground connection, Ohm's law, ये सब कुछ देखिए इलेक्ट्रिकल पार्ट है। ये क्या है, जब आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग से अब अगर करेंगे तो मैकेनिक डीजल सब्जेक्ट चूज करेंगे तो आपको इलेक्ट्रिकल पार्ट ये पढ़ना पड़ेगा। फिर और एक पकड़ लेते हैं कि RSC में, RSC किसको ऑप्शन है, RSC इलेक्ट्रिकल वालों को ऑप्शन में है, फिर आपका मैकेनिकल वालों का ऑप्शन में है RSC। देखिए ये ये गया RSC। फिर आपका जो ऑटोमोबाइल है उनको भी RSC ऑप्शन है, मतलब सब में RSC कॉमन है। तो RSC में भी देखिए कि इधर भी आपको इलेक्ट्रिकल रिलेटेड बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स, देखिए बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड, ये भी इलेक्ट्रिकल रिलेटेड ही कुछ है, तो आपको ये सब मिलता है, मतलब इलेक्ट्रिकल रिलेटेड कुछ ना कुछ सब्जेक्ट आपको मिल रहा है ये CBT 2 में। मतलब फिर अब देखिए जब इधर से ट्रेनिंग में जाएंगे, सबसे इम्पोर्टेंट बात वही है, जब आप फाइनली क्वालिफाई करके ट्रेनिंग में जाएंगे, जैसे मेरा बहुत दिक्कत हुआ था, बहुत मेरा पर्सनली बोल रहा हूँ, बहुत दिक्कत हुआ था। जो ट्रेनिंग में मैक्सिमम चीज़ ना सर्किट के ऊपर है। अब जब आप आपका दोस्त अगर इलेक्ट्रिकल Loco Pilot में है तो उनसे पूछिए। डीजे सर्किट मेन ये बहुत इंपॉर्टेंट एक सर्किट होता है ट्रेनिंग में। जब जब तीन महीने का 84 डेज का भी ट्रेनिंग चल चलता है ट्रेनिंग स्कूल में असिस्टेंट Loco Pilot के लिए, उसमें डीजे सर्किट इंपॉर्टेंट है। बहुत बहुत मतलब भर भर के सर्किट पड़ा है, भर भर के सर्किट। ये सर्किट आपको नहीं दिखा पा रहा करेंटली क्योंकि ये दिखाना ठीक भी नहीं है। तो उसमें भर भर के सर्किट, आपको सर्किट मेरे तो मतलब दिमाग से बाहर चला जाता था पहले पहले। आपको अलग से सर्किट के बारे में नॉलेज गेन, मैकेनिकल या दूसरा कोई ट्रेड को ऑटोमोबाइल गेन करना होता करके अभी सर्किट के बारे में पढ़ाई करना करना होगा। एग्जाम में भी सर्किट के ऊपर ही क्वेश्चन आता है, एक सर्किट पूरा ड्रॉ करना होता है, ये सब कुछ। मोटा मोटी बात क्या है, देखिए आपको सब में first to last CBT one से CBT two, CBT two में जो दो पार्ट है वो दोनों में भी, फिर आपका फाइनली कंप्लीट होके ट्रेनिंग में भी आपको इलेक्ट्रिकल आपका पीछा नहीं छोड़ेगा, सही ना। अगर आप diesel mechanical engineer mechanical locomotives में जाएंगे, मतलब आप जैसे असिस्टेंट Loco Pilot दो दोनों डिपार्टमेंट में रिक्रूट होते हैं, एक तो इलेक्ट्रिकल और दो है मैकेनिकल। मैकेनिकल का इस इससे रिलेटेड मैंने एक डिटेल्स वीडियो बना दिया, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में आपको जनरली इलेक्ट्रिकल लोकोमोटिव चला चलाना होता होता है, जैसे W A G nine, W A G five, और मैकेनिकल में आपको डीजल इंजन में ड्यूटी लगेगा, जैसे W G D G four ये सब, डब्ल्यू डी जी फोर ये सब, मतलब डीजल लोकोमोटिव इलेक्ट्रिकल लोकोमोटिव, बस यही फ़र्क है। पर आप जब डीजल लोकोमोटिव में ट्रेनिंग करेंगे उसमें भी इलेक्ट्रिकल पार्ट आपका पीछे नहीं छोड़ेगा, क्योंकि फाइनली डीजल डीजल कन्वर्ट होके तो इलेक्ट्रिकल में ही कन्वर्ट होते हैं ना। डीजल एनर्जी जो मैकेनिकल एनर्जी कन्वर्ट होकर तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में ही कन्वर्ट होते हैं, तो इसमें भी आपको इलेक्ट्रिकल पीछा नहीं छोड़ेगा। तो मोटा मोटी ये बात है कि आप शुरू से लास्ट तक इलेक्ट्रिकल आपका जब पीछा नहीं छोड़ रहा है, तब सबसे बेस्ट ट्रेड क्या होना चाहिए आपके हिसाब से? सबसे बेस्ट ट्रेड इलेक्ट्रिकल में, मतलब बीटेक में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सबसे बेस्ट ट्रेड है ये असिस्टेंट Loco Pilot जॉब के लिए, क्योंकि इसका फ़ायदा, इस सब्जेक्ट का फ़ायदा आपको जो टेन प्लस टू में जो फिजिक्स किया है उसमें मिला है आपको। इसका फ़ायदा आपको सी बी टी ऑन में बेसिक साइंस में आपको मिलेगा, फिजिक्स फिजिक्स के हिसाब से मिलेगा, और फिजिक्स के अंदर इलेक्ट्रिकल पार्ट है। सी बी टी टू में आपको मिलेगा, बेसिक साइंस के अंदर मिलेगा इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी का पार्ट और फिजिक्स का दूसरा किसी पार्ट। फिर ट्रेड टेस्ट में आपको मिलेगा, उसमें भी मतलब मोस्ट Most of the cases maximum subject में इलेक्ट्रिकल पार्ट कॉमन है, मतलब हीट इंजन। अब ये जो सब्जेक्ट जितना आप देख रहे हैं इसमें से जो भी आप चूज करेंगे मैक्सिमम में एक कॉमन सब्जेक्ट है वो है इलेक्ट्रिकल। आप सोचेंगे कि फिटर लेंगे, इलेक्ट्रिकल नहीं है, पर इसमें भी थोड़ा बहुत इलेक्ट्रिकल है। आप सोचेंगे कि इधर से कि मशीनिस्ट लेंगे, इसमें भी इलेक्ट्रिकल नहीं है, इसमें भी थोड़ा बहुत पार्ट है। आप सोचेंगे हीट इंजन, इसमें भी थोड़ा बहुत पार्ट है इलेक्ट्रिकल का। तो इसीलिए इलेक्ट्रिकल कभी भी आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है। फिर आप ट्रेनिंग में जब जाएंगे, जहाँ जो ट्रेनिंग कंप्लीट करके आपका फाइनली पोस्टिंग होगा, उसमें इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल बस इलेक्ट्रिकल ही भर भर के है। इसीलिए इलेक्ट्रिकल ट्रेड पर्सनली मेरा ओपिनियन है सबसे बेस्ट है। सेकंड है इलेक्ट्रॉनिक्स। जो इलेक्ट्रॉनिक्स सब बी से बीटेक किए है और वो असिस्टेंट Loco Pilot में जाना चाहते हैं, उनके लिए सेकंड है बेस्ट। और देन है mechanical engineering and automobile engineering, then automobile last में ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग लास्ट में ये सब। पर नंबर वन है uh, मेरा ओपिनियन इलेक्ट्रिकल, नंबर टू है इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है आपको पता है, ये जो असिस्टेंट Loco Pilot का क्वालिफिकेशन मिनिमम क्या है, आईटीआई, मतलब ये आईटीआई रिलेटेड जॉब है। पर आपको जब फाइनली आप देखेंगे ना तो मैक्सिमम बीटेक कैंडिडेट मिलेगा आपको, देन आपको डिप्लोमा कैंडिडेट मिलेगा एंड लास्ट में आईटीआई कैंडिडेट मिलेगा। क्योंकि ये बीटेक वालों के लिए ये जो सिलेबस है बहुत ही ईजी होता है बीटेक वालों के लिए, और देन डिप्लोमा वालों के लिए भी इजी होता है क्योंकि इनका भी बहुत सब्जेक्ट कॉमन होता है। आजकल डिप्लोमा तो डिप्लोमा जो करते हैं उनमें से मैक्सिमम ही टेन प्लस टू में साइंस के साथ ट्वेल्व पास किया किया हुआ है, तो उनको भी इजी होता है। लास्ट में आईटीआई कैंडिडेट होता है। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। उम्मीद है आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपका कोई क्वेरीज हो, आपका ओपिनियन हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताना, और ज़रूर आपका क्या ट्रेड से आप बीटेक किया है वो मेंशन करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।